What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to Study Lover. देखिए, आज लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को डिफरेंस बताना चाहता हूं Equality एंड Equity. दोनों ही बहुत सिमिलर वर्ड लगते हैं और इंटरचेंजेबली भी कई बार यूज कर लेते हैं इनको लोग बाग, पर लेकिन दोनों में डिफरेंस है। और ये मैं किस लिए बताने जा रहा हूँ, क्योंकि POLITY में इस वर्ड का बहुत ज़्यादा यूज होता है Equality करके। तो इसका वर्ड का मतलब क्या है कि सबको आप लोगों ने सुना होगा कि इक्वल राइट्स प्रोवाइड कराना, इस तरीके के फंडामेंटल राइट की बात आती है कि सबको एक समान रखना, तो जब वो बात आती है तो वहां पर ये वर्ड यूज होता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि कास्ट या किसी भी धर्म के रिलीजन पर या सेक्स के बेस पे किसी के भी बीच में कोई डिफ्रेंशिएट क्रिएट ना करना। तो क्या करते हैं, सबको एक तरीके के हम राइट्स प्रोवाइड करा देते हैं, फंडामेंटल राइट्स वगैरह हो गए। तो इसी तरीके से यहाँ पे देखिए हाइट सबकी अलग अलग है, पर लेकिन जो ये डेस्क है इनकी खड़े होने की सबको एक जैसी प्रोवाइड करा दी। तो इसकी वजह से क्या है, सबको इक्वल फायदा इसका नहीं मिल पा रहा है। क्यों? जिसकी हाइट है ऑलरेडी वो तो वैसे नीचे खड़े होकर भी देख सकता है, पर लेकिन जिसकी हाइट नहीं है उसको थोड़ा ऊंचा प्रोवाइड कराना चाहिए था ना। तो कभी कभी जो Equality है वो भी अच्छे लेवल पे वर्क नहीं कर पाती है सोसाइटी में। तो उस जगह पे हम क्या कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, तो उस जगह पे जो हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं उसको बोलते हैं Equity. तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों ने कहां देखा है? ये कॉन्सेप्ट आप लोगों ने देखा होगा जिस तरीके से किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को, पर्टिकुलर एक सेक्स से रिलेटेड आप लोग बोल सकते हैं एक रिजर्वेशन प्रोवाइड कराया जाता है। जैसे हम बात कर रहे हैं 33% रिजर्वेशन की वुमेन्स की, ठीक है ना। तो ये एक तरीके से Equity हो गया, ठीक है। तो मतलब उनको रिजर्वेशन प्रोवाइड कराना या फिर बच्चों के लिए कुछ अलग से राइट्स निकाल के लेके आना, तो किसी पर्टिकुलर के लिए अलग से स्पेशल करना, जिस तरीके से इसके नीचे से डब्बा उठा के यहाँ पे रख दिया है, अब ये भी देख पा रहा है गेम, ठीक है। तो इसको कहते हैं Equity. तो ये दोनों में डिफरेंस है, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो दोनों में क्या डिफरेंस है क्या, क्योंकि कई बार इनका यूज करने में गलतियां कर देते हैं आप लोग। तो जो नीचे वाली सिचुएशन है, ये वाली सिचुएशन है, ये ज़्यादा फेयर है, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है। आइए आज का लेक्चर देखते हैं, जो हमारी सीरीज चल रही है POLITY की, उससे रिलेटेड जो नेक्स्ट लेक्चर है या Features of the Constitution देख रहे हैं। देखिए ये लेक्चर थोड़ा लंबा चल रहा है, इसका रीजन ये है क्योंकि देखिए ये लेक्चर कंप्लीट ओवरव्यू है पूरे Constitution का। जैसे जैसे यहाँ पर सारी बातें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं आराम आराम से, तो इसी तरीके से आगे आगे भी जैसे जैसे चल रहे हैं हम लोग, तो सारे पॉइंट्स आते जा रहे हैं। फंडामेंटल राइट्स क्या है, Fundamentals Duties क्या है, DPSP क्या है, सेक्युलरिज्म का कॉन्सेप्ट क्या होता है। तो इससे आप लोगों का जितना भी यहाँ पे ओवरव्यू मिल जाएगा, आप लोगों को आसानी रहेगी आगे समझने में और आप कोरिलेट कर पाएंगे अच्छे से। तो इसीलिए इस चैप्टर में मैं थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले रहा हूँ, जिससे कि आप लोग एक कनेक्टिविटी बना सके अच्छे लेवल पे। तो यही रीजन है, ठीक है। तो टाइम हम लोगों का डिसाइड हो चुका था। टाइम जो वीडियो रहा करेगी वो डेली इवनिंग में रहा करेगी। इवनिंग का रहेगा 4 से 6 के बीच में मैं टाइम रखना पसंद करूंगा, जिससे आप लोगों ने भी यही सजेशन किया था। और इसके अलावा PDF जो होगी, जब कंबाइंड लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा तो मैं क्या करूंगा, उसको मर्ज कर कर फेसबुक पर डाल दूंगा या फिर यहाँ पर Telegram पर डाल दूंगा। और कई सारे स्टूडेंट देखिए ये भी बोल रहे थे कि सर जो ये क्वेश्चन में मतलब जो टेस्ट हम लिया करेंगे संडे या सैटरडे में, जब भी मुझे टाइम लगा करेगा, 2 दिन हमने डिसाइड किए थे, इसमें जब भी टेस्ट हुआ करेगा ऐसा नहीं है उसको फेसबुक पर ही पोस्ट करूंगा, आप जहां कहेंगे वहां पोस्ट करूंगा, बस आप लोगों को मिलने से मतलब है मुझे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि फेसबुक पर पोस्ट करूंगा उसको, Telegram पर भी पोस्ट करूंगा, आप लोग और जहां कहेंगे वहां पोस्ट कर दूंगा, बस आप लोगों को क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ओके।
तो लेक्चर की स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोगों को स्टार्टिंग में ही देखने को मिल रहा है कि एक तरफ तो बात की जा रही है Parliament की सुप्रीमेसी की, मतलब सुप्रीम Parliament है, जो कॉन्सेप्ट हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। और दूसरी तरफ जो दूसरी तरफ जो जिक्र किया जा रहा है जो Judicial Supremacy, जो ये सुप्रीमेसी नहीं सॉवरेनिटी है, सॉरी यहाँ पर तो पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी की बात कर रहे हैं हम लोग और Judicial Supremacy की बात कर रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर देखिए दोनों में मैं पहले भी आप लोगों को यहाँ पर डिफरेंस बता चुका हूँ अच्छे से। जो हमारी Parliament है वो सोवरन नहीं है। क्यों सोवरन नहीं है? क्योंकि हमारे यहाँ पे जो सुप्रीम है वो Constitution है, Constitution हमारे यहाँ पे सुप्रीम है और Constitution की वजह से ही हमारे यहाँ पर क्या होता है, जिस तरीके से देखिए Constitution के अकॉर्डिंग अगर कोई लॉ नहीं बना रही है Parliament, तो जुडिशरी के पास में पावर होती है उसको रद्द करने की, जो लॉ बनाया गया है हमारी Parliament के द्वारा। तो इसीलिए सोवरन नहीं है हमारी Parliament. पर लेकिन ब्रिटेन में सोवरेनिटी का कॉन्सेप्ट होता है, वहां पे Parliament ने जो भी एक बार बना दिया उसको कोई नहीं हटा सकता। तो ये डॉक्टर जो अगर निकल के आता है डॉक्ट्रिन ऑफ सॉवरेनिटी, तो आप लोगों को याद रखना है ये कहां से कनेक्टेड है, ये है ब्रिटेन से कनेक्टेड। ये इस तरीके के मैचिंग के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। और अगर जुडिशरी की सुप्रीमेसी की बात आती है तो वहां पे क्या बात आ जाती है निकल के, वहां आता है अमेरिकन Constitution. तो दोनों में डिफरेंस आप लोगों को समझ में आना चाहिए। तो यहाँ पर अगर एक एक बार अगर यहाँ पर कोर्ट कोई ऑर्डर दे देता है तो वहां पर मतलब इतना मतलब Parliament के पास में इतनी पावर नहीं है कि उसको ओवर रीच कर सके, ठीक है। तो यहाँ पर इसीलिए बात आती है। और यहाँ पर आप लोगों को आगे भी देखने को मिलेगा जो सुप्रीम कोर्ट है, जिस तरीके से हमारे यहाँ पर क्या है, सेंटर में है मतलब सुप्रीम कोर्ट हो गया, फिर हाई कोर्ट हो गया, इस तरीके से नीचे चल के फिर डिस्ट्रिक्ट के कोर्ट हो गए, पर लेकिन ये सारे एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, ठीक है ना। पर लेकिन यहाँ पे फेडरल कोर्ट का सिस्टम है, मतलब सेंटर का अलग कोर्ट रहता है, फेडरल अलग कोर्ट है, यहाँ पे स्टेट्स के अलग कोर्ट है। तो इस तरीके से सिस्टम है यहाँ पर अमेरिका में, क्योंकि आप लोगों को पता होगा वहाँ पे दो सिटीजनशिप होती है, तो इसी तरीके से वहाँ पे मतलब अलग सिस्टम है वहाँ पे थोड़ा सा। पर लेकिन अगर हम लोगों का देखा जाए, जैसे आप लोगों को मैंने पहले ही बताया था, आप बोरोड जो वर्ड यूज करते हैं, तो हमने बोरो नहीं किया है Constitution, हमने अपने हिसाब से इंप्लीमेंट किया है। तो इसीलिए हमने यहाँ पे क्या किया, अपने यहाँ पर Parliament के जो हमको अच्छे अच्छे से अच्छे अच्छे जो उनके वहाँ के प्रोविजन लगे वो ले लिए, और Judicial Supremacy के भी जो अच्छे अच्छे प्रोविजन लगे हमने अपने यहाँ पर वो ले लिए। तो हमने एक मिक्सचर बनाया है जो हमारी सोसाइटी के हिसाब से अच्छा है। तो ऐसा नहीं है कि हम ब्रिटेन की तरफ को झुके हुए हैं या यूएसए की तरफ को झुके हैं, तो हम एक मिड पाथ पर चले हैं, हम एक बुद्धा वाले पाथ पर चले हैं। तो इसीलिए इस लो, आप लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए। तो जिस तरीके से Parliament की सिस्टम की बात करें तो हमारा थोड़ा सा डिफरेंस है ब्रिटेन से। इसी तरीके से अगर सुप्रीम कोर्ट की पावर की बात करें तो वो भी हमारे यहाँ पर थोड़ी कम है एज कंपेयर टू यूएसए। ये क्वेश्चन इतनी बार आ चुका है जिसकी कुछ हद नहीं है। अमेरिकन Constitution से हमको मिला है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, मतलब मतलब ये होता है कि फेयरनेस, अगर आपको कोई पकड़ के ले जा रहा है तो किस तरीके से आपकी भी सुनवाई हो, मतलब ऐसा नहीं है कि ऐसे उठा के कहीं पर भी डाल दे ले जाके, जिस तरीके से अंग्रेजों के टाइम पे हुआ करता था। तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ बोलते हैं, ये अमेरिका के Constitution से निकल के आया है। और दूसरा है प्रोसेस स्टैब्लिश बाय लॉ, मतलब जो प्रोसीजर हमने स्टैब्लिश कर दिया है लॉ के द्वारा, उसके हिसाब से जो काम करना होता है। ये वाला कॉन्सेप्ट आज की डेट में अगर देखें तो इंडियन Constitution में भी है, ठीक है ना। इंडियन Constitution में ये वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है। और जो अमेरिकन Constitution में है वो ये वाला ये वाला कॉन्सेप्ट है। तो आप लोगों को याद रखना है, ये आर्टिकल ट्वेंटी फर्स्ट के अंदर आता है। अगर देखा जाए, देखिए हमारे जो हमारे Constitution को बनाने वाले थे उन्होंने बहुत ही अच्छे से दिमाग लगाकर कुछ कुछ भी प्रोविजन हमारे Constitution में रखे हैं।
उसका एग्जाम्पल देके मैं आप लोगों को समझाऊंगा किस तरीके से। देखिए हमारे यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट लिया गया है, जिस तरीके से मैंने बताया कि ब्रिटेन की Parliament सुप्रीमेसी और अमेरिका का जो है वो क्या है यहाँ पे जुडिशियली सुप्रीमेसी, ठीक है ना। तो Parliament तो Parliament और जो जुडिशरी है दोनों के बीच में किस तरीके से डिफरेंस कर कर चले हैं ये लोग। आप लोग देखें यहाँ पर, अगर हमारे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट है उसके हाथ में क्या पावर है, अगर Parliament कोई भी ऐसा लॉ बनाती है तो उसको सुप्रीम कोर्ट अनडिक्लेयर कर देता है अगर Constitution के हिसाब से नहीं है वो, ठीक है। तो ये पावर है इसके हाथ में, जुडिशियल रिव्यू की पावर है इसके हाथ में, रिव्यू करने की, कोई भी अगर लॉ आ रहा है उसको रिव्यू कर सकता है। एक तो ये इसके हाथ में पावर हो गई, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट के पास अच्छी खासी पावर है। दूसरी साइड में क्या है, Parliament की बात करते हैं, Parliament के हाथ में भी अच्छी खासी पावर है, वो कहीं पर भी Constitution को अमेंड कर सकती है, ठीक है। बस कॉन्सेप्ट क्या है, बेसिक स्ट्रक्चर चेंज नहीं होना है। ये क्या है, ये आगे आगे आएगा, मैं आप लोगों को समझाऊंगा। केशवानंद भारती का केस है, तो 1973 की बात है। जैसे जैसे आगे चलेंगे आप लोगों के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करता चलूंगा, डाउट नहीं रहेगा कोई कुछ भी माइंड में, इस बात की मैं गारंटी लेता हूं अगर लेक्चर आप लोग अच्छे से सुनेंगे तो, ठीक है। देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को फिर भी थोड़ा डिटेल में जा रहा हूँ, इतना डिटेल में नहीं जाना चाहिए क्योंकि ये आगे चल के फिर से रिपीट होंगे। तो अगर आप लेक्चर भी ढंग से सुनते रहेंगे ना तो चीजें इतनी बार रिपीट हो जाएंगी कि आप लोगों को रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आराम से याद रह जाएंगी सुन सुनकर ही, और एक बार रिविजन कर लीजिएगा, बस बल्ले बल्ले हो जाएगी फिर। चलिए आगे चलते हैं। अब जिस तरीके से हम Features of Constitution की बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट क्या दे रखा है यहाँ पे, Integrated and Independent Judiciary. हमारे यहाँ पे एक इंटीग्रेटेड भी है और इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, क्योंकि हम लोगों ने देखा जिस तरीके से हमारी जुडिशरी ने क्या किया, अभी जो नाइनटी नाइन्थ अमेंडमेंट किया गया था national appointment judicial commission, national judicial appointment commission, national judicial appointment commission, तो ये नाइनटी नाइन्थ मतलब निन्यानवेवा अमेंडमेंट था ये। तो ये अमेंडमेंट क्या किया था हमारी जुडिशरी ने, इसको खारिज कर दिया। इसमें बोला गया था कि किस तरीके से जज को अपॉइंट करना है, तो उनको लगा कि जो सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट है जुडिशरी में और एग्जीक्यूटिव में कहीं ना कहीं वो हर्ट हो जाएगा, तो इसलिए उन्होंने क्या किया, इस कॉन्सेप्ट को बनाए रखने के लिए कि इंडिपेंडेंस होनी चाहिए जुडिशरी की, वरना वो क्या करेंगी, लेजिस्लेटिव पर और एग्जीक्यूटिव के ऊपर डिपेंडेंट हो जाएंगी। तो इसीलिए जो नाइनटी नाइन्थ अमेंडमेंट हुआ था इसको खारिज कर दिया इन्होंने। इन्होंने बोला ये Constitution के हिसाब से नहीं है और Constitution की बेसिक स्ट्रक्चर जो कि इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी है उसका हनन करता है। तो इसीलिए हमारे यहाँ पर क्या है, जुडिशरी इंडिपेंडेंट है। आप लोगों को ये अच्छा खासा एग्जाम्पल, इसको आप यूज भी कर सकते हैं अगर कहीं पर आंसर लिख रहे हैं तो। तो इंडिपेंडेंट का तो मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दे दिया यहाँ पे। अब इंटीग्रेटेड का एग्जाम्पल क्या है, इंटीग्रेटेड का अगर आप लोग देखेंगे तो हमारे यहाँ पे सेंटर में अगर आप लोग देख लीजिए सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है ना। उसके बाद में फिर क्या है, नीचे चले जाए थोड़ा हाई नीचे चले जाए, फिर क्या हो गया हाई कोर्ट है, फिर उसके सब बाद में सबऑर्डिनेट कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वगैरह और अदर कोर्ट है। पर लेकिन ये सारे कोर्ट अगर देखा जाए तो ऊपर से ही फॉलो होते हैं, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट बोलता है वो सब फॉलो करके नीचे चलते हैं। ऐसा नहीं है कि नीचे वाले कोर्ट अपनी मनमानी चलाने लगे कि हम तो इंडिपेंडेंट हैं अपने हिसाब से काम करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो इंटीग्रेटेड भी जुडिशरी है हमारे यहाँ पे, ठीक है। सिंगल सिस्टम है, जो भी इन्फोर्स होता है वो सेंट्रल और स्टेट में, मतलब इसी के हाथ में होता है, सुप्रीम कोर्ट के हाथ में होता है मैक्सिमम चीज, ठीक है। पर लेकिन अगर यूएसए की बात करें तो मैंने बोला वहां पे भी फेडरल सिस्टम है, तो वहां पे क्या होता है, वहां अलग अलग होता है सबका, सेंटर का अलग रहता है, स्टेट्स का अलग रहता है, तो इस तरीके से वहां पे काम करता है। हमारे यहाँ पे तो सुप्रीम कोर्ट को और भी कई सारे काम है एज कंपेयर टू अगर देखा जाए दूसरे Constitution के हिसाब से। सुप्रीम कोर्ट जो फेडरल सिस्टम के हिसाब से भी अगर देखा जाए हमारे यहाँ पे, मान लीजिए कोई भी स्टेट में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, तो ये भी कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ पे है कि Fundamental Right का जो सिस्टम है तो आराम से सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, ठीक है। तो गार्जियन भी है, ये कॉन्सेप्ट कई बार आ जाता है, ठीक है ना, गार्जियन ऑफ द Constitution, ये याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है निकल के एग्जाम में, तो इसको याद रखिएगा आप लोग। तो गार्जियन ऑफ द Constitution भी बोला जाता है, ठीक है ना। तो किस तरीके से Constitution को देख रेख करता है। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है, आप लोगों को बहुत बार ये कंफ्यूज भी कर सकता है। ये क्वेश्चन क्या होता है, कई बार ये क्वेश्चन आता है, एक साइड में तो बात आती है कि जो गार्जियन है Constitution का, तो गार्जियन मैंने आप लोगों को कौन बताया, वो है सुप्रीम कोर्ट। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में अगर आर्टिकल 131 के हिसाब से आप लोग देखें तो वहां पे गार्जियन बोला गया है, ठीक है ना, गारंटर बोला गया है। मतलब कुछ भी अगर चेंज करने जा रहा है कोई Constitution में तो उसको सुप्रीम कोर्ट के थ्रू गुजरना पड़ेगा होकर, ठीक है। पर लेकिन जब भी बात आती है प्रोटेक्शन की, तो प्रोटेक्शन की बात आती है तो इस तरीके का अगर कोई भी प्रोटेक्शन वर्ड हो गया, प्रिजर्व वर्ड हो गया, अगर इस तरीके कहीं भी आप लोगों को कुछ देखने को मिल रहा है तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट का नाम नहीं आएगा। सुप्रीम कोर्ट का नाम क्यों नहीं आएगा, उसका रीजन है वहां पर, क्योंकि PRESIDENT की अगर हम ओथ को देखें ध्यान से, तो PRESIDENT की जब ओथ लेते हैं PRESIDENT, तो उनकी ओथ में ही ये बताया गया है कि जो एबिलिटी तो है प्रिजर्व, प्रोटेक्ट करने की या डिफेंड करने की Constitution को, वो PRESIDENT को दे रखी है, ठीक है ना। जब आर्टिकल 60 की बात करते हैं, ओथ से रिलेटेड जो बातें आती हैं, तो जो उस तरीके की बात आती है तो PRESIDENT के हाथ में है। तो जो गार्जियन की बात आती है तो आप लोगों को रखना है कौन, सुप्रीम कोर्ट। और जो प्रोटेक्ट, प्रिजर्व और इस तरीके के वर्ड यूज होते हैं तो वहां पर कौन आता है, तो वहां पर आता है राष्ट्रपति, PRESIDENT. तो इनमें दोनों में बहुत कम डिफरेंस है और ये क्वेश्चन पता नहीं मतलब 10-15 बार हर एक एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इस तरीके के कंफ्यूजिंग क्वेश्चन जो छोटे छोटे से कंफ्यूज करने वाले क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो आपके माइंड में क्लियरिटी होनी चाहिए, ठीक है ना। इसीलिए मैंने बोला है कि अगर लेक्चर ढंग से सुनेंगे तो एक एक वर्ड क्लियर करता चलूंगा आगे इसी इस तरीके से। अब ये तो बात हो गई इंडिपेंडेंट, मतलब ये तो बात हो गई इंटीग्रिटी की। अब इंडिपेंडेंट जुडिशरी का थोड़ा और यहाँ पर दे रखा है। वैसे तो आप लोगों ने देखा कि हमने एनजेएसी का एग्जाम्पल लिया था, इसके अलावा भी कई सारी बातें होती हैं, मतलब जज को और किस तरीके से इंडिपेंडेंट रखा जा सकता है कि जिससे जज किसी भी जजमेंट का फेवर न करे और एक अच्छा जजमेंट दे। तो उसके लिए क्या है, उनका टेन्योर जो उनका टाइम पीरियड होता है वो एकदम बिल्कुल एकदम बिल्कुल डिसाइड होता है कि इतना होना चाहिए, ठीक है। जब ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट डिस्कस करेंगे वहां पे अच्छे से इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके बाद में क्या है, फिक्स सर्विस कंडीशन होती है। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए एक जज आज आई एक जज आज अपॉइंट किया गया है और उसने किसी गवर्नमेंट के हिसाब से डिसीजन नहीं दिया तो उसकी सर्विस कंडीशन चेंज कर दी जाएगी, उसका टेन्योर चेंज कर दिया जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जितने भी एक्सपेंसेस हैं वो सारे कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकाले जाते हैं। आप सभी लोगों ने जितने जिसने भी देखा है Economic Survey के लेक्चर देखे होंगे, वहां पर ये सारी बातें बहुत अच्छे से डिस्कस की गई है। आगे भी ये आएंगे सारे तो वहां पर अच्छे से डिस्कस करेंगे क्या कंसोलिडेटेड फंड होते हैं, कि कौन कौन से फंड होते हैं, तो वो सारी बातें वहां पर आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा मैं, ओके। इसके बाद में क्या होता है, देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि अगर कोई भी बात होता है, कोई कंडक्ट, कोई भी जजमेंट दिया जाता है जज के द्वारा, उसको लेजिस्लेचर में डिस्कशन नहीं किया जा सकता है। मतलब अगर मान लीजिए किसी भी मतलब ट्रिपल तलाक का एग्जांपल ले लेते हैं, उसके ऊपर कोई डिसीजन आया मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट का, तो किसी के पास में पावर नहीं है, मतलब हमारी Parliament के पास में भी पावर नहीं है कि वो उसको डिस्कस कर सकें, ठीक है ना, Parliament में ले जाकर। तो इससे इंडिपेंडेंसी बनती है, वरना ये क्या करेंगे, ये हेजिटेट रहेंगे कोई भी डिसीजन देने में, ठीक है। इसी तरीके से मतलब कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं, रिटायरमेंट से रिलेटेड प्रैक्टिस कर रहे हैं, अगर कोई भी बात हो रही है, मतलब मतलब कि अगर मान लीजिए कल को कोई जज रिटायर हो जाता है तो उनकी प्रैक्टिस पर रोक रहती है। अगर उनको प्रैक्टिस करने के लिए अलाउ किया जाएगा तो वो फेवर करेंगे गवर्नमेंट का। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट हो सकता है उनको कोई अच्छी पोस्ट प्रोवाइड करा दे, किसी स्टेट का गवर्नर बना दे या कुछ बना दे। हालांकि ये कॉन्ट्रोवर्सल में रहा है अभी ये इशू, जब गवर्नर की पोस्ट के बारे में डिस्कस करूंगा तो बताऊंगा। हमारे जो former chief justice of India थे उनको अभी गवर्नर बनाया गया था केरला का, तो ये काफी कॉन्ट्रोवर्सी में इशू रहा है। हालांकि चलिए उसको जब गवर्नर की पोस्ट डिस्कस करेंगे उस टाइम पर अच्छे से बताऊंगा वो वाला कॉन्सेप्ट। इसके अलावा क्या है, पनिशमेंट की जब बात आती है यहाँ पर पावर से रिलेटेड, मतलब अगर कोई कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट करता है तो उसके लिए भी जो पावर है वो सुप्रीम कोर्ट में वेस्टेड है, मतलब सुप्रीम कोर्ट के हाथ में पावर है। देखिए मान लीजिए अगर कोई गुनाह कर दिया गया किसी के द्वारा और सुप्रीम कोर्ट बुलाता है, अगर कोई नहीं जा रहा है, ठीक है, तो फिर एक फिर से भेजता है समन कि भैया आ जाओ यार, बहुत हद हो गई, तो उसके बाद में भी कोई नहीं जा रहा है तो फिर कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट उसको मान लिया जाता है आगे चल के। तो वहां पर भी ये सारे कॉन्सेप्ट क्या होते हैं ये भी हम जब सुप्रीम कोर्ट डिस्कस करेंगे तो वहां पर अच्छे से आप लोगों को डिटेल में बताया जाएगा। इसके अलावा सेपरेशन ऑफ पावर की बात की गई है, मतलब जुडिशरी में और एग्जीक्यूटिव में सेपरेशन होना चाहिए, दोनों की इंडिपेंडेंसी बनी रहे, वो हम डिस्कस कर ही चुके हैं, जिससे कि एक दूसरे के जो एक्ट है वो क्लैश ना हो एक दूसरे के साथ में। तो ये कुछ प्रोविजन है जिसकी हेल्प से हम जुडिशरी को इंडिपेंडेंट बनाने की बात करते हैं। तो आप लोगों को याद रखना है इनके बारे में, जिससे कि अगर कोई भी क्वेश्चन आ रहा है छोटा मोटा दो चार नंबर का, तो आप लोग वहां पर ये सारे पॉइंट्स चिपका सको। तो इसलिए आप लोगों को दो चार बार PDF पढ़ेंगे और दो चार बार लेक्चर सुनेंगे तो सारी चीजें याद हो जाएगी। वैसे सारी जो भी पॉइंट है आगे आगे जब इनसे रिलेटेड लेक्चर आएगा तो ये सारे रिपीट होने वाले हैं। अब आगे चलते हैं Fundamental Right के कॉन्सेप्ट पे। तो Fundamental Right का भी यहाँ पर ओवरव्यू दिया गया है, तो आप लोगों को पता होगा कि Fundamental Right पार्ट थर्ड में आते हैं Constitution के, और आज की डेट में सिक्स Fundamental Right है, ठीक है। एक Fundamental Right डिलीट कर दिया गया था, राइट टू प्रॉपर्टी। जब वहां पर अच्छे से जाएंगे तो बताऊंगा किस अमेंडमेंट के तहत वो डिलीट किया गया था और आज की डेट में कहां पर उसको रखा गया है, आज की डेट में किस तरीके का प्रोविजन हो गया, तो वो वहां पर हम लोग अच्छे से देखेंगे डिटेल में। तो यहाँ पर सिक्स Fundamental Right है, थोड़ा ओवरव्यू ले लेते हैं। राइट टू Equality की बात की गई है यहाँ पर, तो ये कौन से थे, फोर्टीन से एटीन के अंदर आता है। राइट टू फ्रीडम की बात की गई है, बहुत ही ज्यादा यूज होता है आर्टिकल। देखिए होता क्या है, कुछ आर्टिकल ऐसे होते हैं जो प्रोविजन यहाँ पर मेंशन नहीं है, पर जैसे जैसे मतलब बातें आगे बढ़ती जाती है तो इंटरप्रिटेशन किया जाता है कोर्ट के द्वारा। जिस तरीके से यहाँ पे 19 आर्टिकल की बात लेते हैं, अगर आप लोग बात करें यहाँ पर मीडिया की तो वो भी इसी आर्टिकल के अंदर आ जाती है, उसके लिए अलग से मेंशन नहीं है कहीं पर, क्योंकि यहाँ पर क्या बात की है, फ्रीडम की बात की गई है। तो जब फ्रीडम की बात आती है तो फ्रीडम टू स्पीच वगैरह सब यहीं पर आ जाती है। तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक तरीके से आर्टिकल को बढ़ाया भी जाता है, मतलब उसका एक्सप्लेनेशन दिया जाता है कि इस आर्टिकल में क्या-क्या बातें रखी जा सकती हैं। तो वो पावर हमारे कोर्ट के पास में है, ना कि Parliament के पास में। Parliament उसको डिसाइड नहीं करती, उसको सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करता है, ठीक है। इसके अलावा क्या है, ये वाला आर्टिकल भी बहुत ज्यादा यूज होता है और क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है इससे रिलेटेड।
राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन, यहाँ पर बात क्या आती है, यहाँ पर आप लोगों ने कई बार ये क्वेश्चन पढ़ा भी होगा, जो चाइल्ड लेबर से रिलेटेड जो बात आती है वो भी आप लोगों को इसी फेज में देखने को मिलती है, खासकर आर्टिकल 14 के, इसको 24 के अंदर। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। इसके अलावा देखिए जो right to freedom of religion की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये वाला जब सेक्युलरिज्म का कॉन्सेप्ट वहां पे बताऊंगा आप लोगों को, सारे आर्टिकलों के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है वहां पे, ठीक है। तो ये वहां पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके बाद में जो कल्चर और एजुकेशनल राइट्स की बात है वो यहाँ पर ये यहाँ पे 29 और 30 के अंदर आते हैं। और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको हार्ट एंड सोल्स भी बोला गया Constitution का बी आर अंबेडकर जी के द्वारा। तो ये बोला जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, दवाई बोलते हैं रेमेडी को, ठीक है। तो इसी के अंदर अगर कोई फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा है तो यहाँ पर जा सकता है डायरेक्ट कोर्ट में, तो इसी के द्वारा वो डिसाइड किया जाता है। इसके अलावा फंडामेंटल राइट से ही हमको पॉलिटिकल डेमोक्रेसी मिलती है। किस तरीके से मतलब हम लोग अपना, हमारे पास में राइट होता है, अगर हम कोई हमारे जो राइट्स हैं वो हनन कर रहा है, इसी तरीके से ये कहीं ना कहीं अगर जो पॉलिटिकल सिस्टम है हमारा, जो एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेटिव है, उनको कहीं ना कहीं लिमिट करती है। मतलब उनको लिमिट करती है कि आपको कोई भी रूल और रेगुलेशन बनाना है, अगर कोई भी आपको बिल लेके आ रहे हैं तो वो फंडामेंटल राइट का हनन नहीं होना चाहिए उसमें, ठीक है। तो सिटीजन का ध्यान रखा जाता है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं लिमिटेशन ऑफ द लिमिटेशन लगाती है गवर्नमेंट के ऊपर। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है, आप लोगों को याद रखना है। अगर कोई हनन करता है इसका तो डायरेक्ट हम कोर्ट में जा सकते हैं अगर इनका कोई वॉयलेशन करता है तो। तो इसीलिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा ये कॉन्सेप्ट काफी अच्छा हम लोगों को देखने को मिलता है कि फंडामेंटल राइट हम लोगों के पास में है, पर लेकिन हम लोगों के फंडामेंटल राइट वो तब तक फंडामेंटल राइट है जब तक वो दूसरे के फंडामेंटल राइट का हनन नहीं कर रहे हैं। हमको इतनी राइट नहीं है कि हम दूसरों को गाली दें और दूसरे के कॉलर पकड़े और दूसरे के थप्पड़ मारे जाके, तो इतना राइट नहीं है। तो हमारे फंडामेंटल राइट ओनली हमारे लिए है, दूसरों के फंडामेंटल राइट में जब तक कि हनन न डाले। तो इसलिए ये भी कॉन्सेप्ट आप लोगों को बार बार देखने को मिलता है, एब्सोल्यूट नेचर के नहीं है, इन पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है अगर सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, ठीक है। तो ये आर नॉट सैक्रोसेंट, मतलब इनको भी चेंज किया जा सकता है, पर लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर में चेंज नहीं होना चाहिए। तो Parliament के हाथ में पावर है इससे रिलेटेड भी। आप लोगों ने देखा होगा ड्यूरिंग द इमरजेंसी की अगर बात की जाए तो वहां पर सारे आर्टिकलों को रद्द किया जाता है, पर दो फंडामेंटल जो आर्टिकल है ये याद रखिएगा, क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है, आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21, ये दोनों कभी भी यहां पर सस्पेंड नहीं किए जा सकते। तो क्या क्या है, क्या क्या है इन आर्टिकल के अंदर, यहाँ पर देखिए जो 20 है यहाँ पर, तो यहाँ पर बात किसकी आती है, यहाँ प्रोटेक्शन आती है इन रेस्पेक्ट टू कन्विक्शन। अगर किसी ऑफेंस में कन्विक्टेड पाए जाते हैं तो राइट है कि अपने आप को प्रोटेक्ट कर सके, ठीक है ना, अपने सगे सगे संबंधी के बारे में कुछ बताया जाए, मतलब कि ये यहाँ से बातें होती हैं, मतलब अपने हाथ में राइट है कि अगर कोई आपके पास में आपके ऊपर कोई इल्जाम लगा रहा है तो आपके हाथ में राइट है कि अपने आप को प्रोटेक्ट कर सके, ठीक है। जब अच्छे से डिस्कस करेंगे, जब यहाँ पर इस पॉइंट को डिस्कस करेंगे आगे चल के। इसके अलावा क्या है, यहाँ पर बात की जाती है protection of the life and the liberty, तो ये ट्वेंटी फर्स्ट के अंदर आता है। ये सारे फंडामेंटल राइट के अंदर जब हम डिस्कस करेंगे तो इनको डिटेल में with the help of example से एक्सप्लेन करूंगा बहुत अच्छे से।
आगे देखते हैं हम DPSP बोलते हैं जिनको directive principle of state policy. अच्छा, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, लास्ट टाइम भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि कौन सी कंट्री से ली गई है ये, ठीक है ना, ये बताइए। और Fundamental Right किस कंट्री से लिया गया है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। क्वेश्चन पूछना ही भूल गया था मैं बातों ही बातों में। तो डॉक्टर भीमराव, जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी हैं, उन्होंने DPSP को बोला है नोवेल फीचर। क्यों? क्योंकि ये सोसाइटी के कोज के लिए है, ठीक है। तो पार्ट फोर में इनको रखा गया और तीन ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइड किया गया इनको, सोशलिस्ट, गांधीयन और लिबरल इंटेलेक्चुअल्स। तो इसके बीच में इनको डिवाइड किया गया है। जब आगे चलेंगे तो देखेंगे कौन कौन से आर्टिकल इसके अंदर आते हैं। गांधीयन के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना, तो इसको अच्छे से हम लोग डिस्कस करेंगे। यहीं से निकल के आता है पंचायत राज का सिस्टम, ठीक है, जो पंचायत राज हमारे यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया, पंचायत इंप्लीमेंट की गई seventy third and seventy fourth constitution amendment के तहत, और उसके बाद में मतलब यहाँ पे पंचायत और यहाँ पे म्यूनसिपैलिटीज आई, तो वो कहीं ना कहीं यहीं से ही निकल के आई है directive principle of state policy से, ठीक है। तो ये इंप्लीमेंट करते हैं। तो इसके अलावा देखिए सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी भी इसकी हेल्प से, और वेलफेयर स्टेट की बात होती है। तो Fundamental Right तो जो है देखिए अगर देखा जाए तो वो क्या है, वो जुडिशेबल है, पर लेकिन ये नॉन जुडिशेबल है। अगर कोई आपको मतलब इसी तरीके से मान लीजिए इंप्लॉयमेंट नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो आपके आपके पास में हक नहीं है कि आप कहाँ जा सके, आप कोर्ट में जा सके कि हमको जॉब नहीं मिल रही है। तो ये स्टेट के पार्ट, इसकी स्टेट के पास में पावर है। इसका रीजन क्या है, देखिए हो सकता है कि कंट्री के पास में ये स्टेट के पास में इतने रिसोर्सेज न हो कि वो हर एक सिटीजन को जॉब प्रोवाइड करा सके, हर एक सिटीजन की हेल्थ के बारे में देख सके। तो ये डिपेंड करता है कि कितना उनके पास में रिसोर्सेज हैं, तो इसलिए रिस्ट्रिक्शन नहीं रखी गई है, ये उनकी मर्जी के ऊपर डिपेंडेंट है। पर लेकिन ये मर्जी भी लिमिटेड है, किस तरीके से, क्योंकि पाँच साल के बाद में फिर से इनको जनता के दरबार में आना है और फिर से इनको वोट मांगनी पड़ेगी। तो जब ये वोट मांगेंगे, जनता के दरबार में आएंगे, तो इनसे पूछा जाएगा कि भैया इंप्लॉयमेंट कहाँ गया, किस तरीके से आप लोग सोशल सिक्योरिटी और हेल्थ हेल्थ सिक्योरिटी से रिलेटेड मतलब देखभाल नहीं कर पाए जनता की। तो वो बातें आगे निकल के आती है, पर लेकिन वो लंबे ड्यूरेशन के लिए है, वो एक तरीके से हमारी जनता को अवेयर कराने के लिए, हमारी जनता खुद सोचे उसके बारे में कि उनके लिए क्या अच्छा है क्या सही है, तो वो खुद डिसीजन ले। तो कहीं ना कहीं जनता को इंपावर करने का भी ये एक सीधा साधन बताया जा सकता है directive principle of state policy को, ठीक है। तो आप लोगों को इसके बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए, बाकी तो जब हम इसको डिस्कस करेंगे वो सब कुछ पता चल ही जाएगा, कंप्लीट एक चैप्टर इसके ऊपर आगे चल के। तो होता क्या है देखिए, जिस तरीके से मैंने आपको लोगों को बताया कि स्टेट को अपने आप काम करना है, इसको कोई इंप्लीमेंट करने के लिए नहीं बोलेगा। वैसे ही एक तरीके से गवर्नेंस में इसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है अच्छे लेवल पे, पर लेकिन एक मोरल ऑब्लिगेशन है उनके ऊपर कि स्टेट अथॉरिटी को इनको इंप्लीमेंट करना चाहिए। और इसके अलावा अगर देखिए, वो तो बात हम बोल ही चुके हैं कि इसको फोर्सफुली कहीं पे इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता, पर लेकिन कहीं ना कहीं फिर भी एक लिमिटेशन आप लोग बोल सकते हैं इनडायरेक्ट वे में कि गवर्नमेंट के माइंड में तो रहता ही है कि यार इसको इंप्लीमेंट करना है। तो इसीलिए जो फोर्सफुल जो इसको इंप्लीमेंट करने वाला है वो फोर्स कौन है, वो है पॉलिटिकल अथॉरिटी, ठीक है ना। तो पॉलिटिकल अथॉरिटी को ही इंप्लीमेंट करना है। और ये मिनर्वा मिल्स केस के बारे में भी आप लोग जान सकते हैं, नाइनटीन एटीज़ की बात है। यहाँ पर इंडियन Constitution के बारे में बात बात की गई है कि देखिए अगर जो इंडियन Constitution जो फाउंड किया गया है, ठीक है, तो उसके बारे में बोला जाता है कि बेड रॉक है, ये बैलेंस बना के रखना चाहिए किसमें, Fundamental Rights में और डीप जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है इनके बीच में।
ये केस कई बार डिस्कस होते हैं इस तरीके के केस, ये आगे आप लोगों को बहुत बार को इनके इसके बारे में बहुत कुछ सुनने को मिलेगा। एक्सप्लेन करूंगा बहुत अच्छे से, पूरी क्लियरिटी करूंगा कि पावरफुल कौन है, फंडामेंटल राइट ज़्यादा पावरफुल है या DPSP ज़्यादा पावरफुल है। कुछ ऐसी सिचुएशन भी हुई है पास्ट में, खासकर ड्यूरिंग इमरजेंसी के टाइम पे, कि DPSP को ज़्यादा पावर दे दी गई थी। तो वो किस किस तरीके के केस निकल के आए वो सारे आप लोगों को आगे डिटेल में देखने को मिलेंगे। तो फंडामेंटल ड्यूटी की बात करते हैं अब हम यहाँ पे। फंडामेंटल ड्यूटी जो है ओरिजिनली Constitution में नहीं थी। पहले तो आप लोगों को यही याद रखना है, ये क्वेश्चन बनता है कि फंडामेंटल ड्यूटी जो थी Constitution में थी ओरिजिनली नहीं। जब हमारा Constitution बनाया गया और इंप्लीमेंट किया गया 26 नवंबर 1949 में, तो उस टाइम पर हमारे यहाँ पर फंडामेंटल ड्यूटी नहीं थी। फंडामेंटल ड्यूटी बाद में ये लाई गई है हमारे Constitution में, और जो लाई कब गई है, ड्यूरिंग द इमरजेंसी. तो जब इमरजेंसी हुई तो उस टाइम पे लाया गया इनको फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट को। फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट को मिनी Constitution भी बोलते हैं, याद रखिएगा, इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। मिनी Constitution क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस टाइम पे Constitution को बहुत हद तक चेंज कर दिया गया था। तो नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी सिक्स की बात है ये, जब ये Constitution आया। और ये कमेटी आप लोगों को याद रखनी है, ये कमेटी में क्वेश्चन पूछने वाला था पर फिर सोचा बता दूं। देखिए यहाँ पर बोला जाता है कि जो स्वर्ण सिंह कमेटी है उसकी रिकमेंडेशन के ऊपर ही उसने रिकमेंड किया था कि फंडामेंटल ड्यूटी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारे पास में राइट्स हैं, ठीक है, तो हमारी भी ड्यूटी भी कुछ होनी चाहिए, मतलब हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी भी कुछ होनी चाहिए। तो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी लेके आए। उसके बाद में क्या हुआ, एट्टी सिक्स्थ Constitution अमेंडमेंट आया, उसने क्या किया, एक फंडामेंटल ड्यूटी और ऐड कर दी। तो 2002 में आया। ये आप लोगों को बताना है ये किससे रिलेटेड है, ये जब Constitution अमेंडमेंट किया गया तो क्या नई ड्यूटी ऐड की गई, आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो आज की डेट में 11 फंडामेंटल ड्यूटी हो चुकी है, जो कि पहले 10 थी। तो पार्ट फोर ए Constitution में मैंने आप लोगों को बताया था, जहां पे भी आप लोगों को कैपिटल वर्ड लिखा हुआ दिखे, इसका मतलब है कि अमेंडमेंट करके ऐड किया गया इसको। तो आर्टिकल 51 ए में इसको ऐड किया गया है, ठीक है। तो है क्या, वही सारी बातें जो आप लोग नॉर्मल देखते हैं, और ये सारी आप लोगों को देखिए फॉलो करके भी करनी चलनी चाहिए। ऐसा नहीं है ये ऐसे ही फालतू में डाल दी गई ये चीजें। कुछ तो चीजें देखिए हमको इतनी सारी कंट्री से हमको नाम मिला है, हमने हमारी कंट्री से प्रोटेक्शन मिली है, हमको सिटीजनशिप मिला है हमारी कंट्री से, मतलब सारी हवा पानी सब कुछ यहाँ के रिसोर्सेज हम लोग यूज करते हैं, तो कुछ हमारी ड्यूटी भी होनी चाहिए ना अपने देश के हित के लिए। तो जब बात की जाती है कि रेस्पेक्ट करो अपने Constitution, नेशनल फ्लैग और नेशनल एंथम का, प्रोटेक्ट करना चाहिए हमको अपनी सॉवरेनिटी को, यूनिटी और इंटीग्रिटी को प्रमोट करना चाहिए, ब्रदरहुड मतलब एक दूसरे के साथ में मिलजुल कर हम लोगों को रखना चाहिए, और जो हमारी हेरिटेज और जो कल्चर है उनका भी हम लोगों को प्रोटेक्शन करना चाहिए, उनको भी प्रिजर्व करना चाहिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये सिटीजन को याद दिलाती है कि आपके पास में अगर राइट्स हैं तो आपकी ड्यूटीज भी हैं, ठीक है। तो दोनों चीजें हैं। और ये देखिए जिस तरीके से फंडामेंटल राइट क्या है, आप कोर्ट में जा सकते हैं, पर लेकिन इससे रिलेटेड कोई भी प्रोविजन नहीं है। जिस तरीके से डायरेक्टिव प्रिंसिपल के लिए मतलब कोर्ट में नहीं जा सकते, इसी तरीके से इनके लिए भी कोर्ट में नहीं जाया जा सकता। तो ये नॉन जुडिशिबल इन नेचर है। तो दोनों के बारे में याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। मतलब अगर कहीं भी इस तरीके की चीजें मतलब इन्फोर्स नहीं की जा सकती आपको करने के लिए, ये आपकी एक तरीके से इच्छा के ऊपर आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको फोर्स किया जाएगा कुछ ऐसे काम करने के लिए।
तो आज के लेक्चर में इतना ही। अगर लेक्चर पसंद आया तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कीजिए, और पसंद आता है तो इसको आप लोग शेयर भी कर दिया कीजिए, ठीक है ना। तो शेयर कर दीजिए। और देखिए अपने आसपास सफाई रखिए और पानी भी सेव करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा सेव करके चलिए इसको। और अपने पास सफाई रखेंगे तो बीमारी भी कम लगेगी और आप हंस खुश रहेंगे। तो खुश रहिए और इंजॉय करते रहिए, और कुछ समझ में आता है तो दूसरों को पढ़ा भी दिया करते हैं। और Constitution देखिए किताब की तरीके से मत पढ़िए इसको, मैं ये बोलूँगा Constitution को ऐसे पढ़िए जिस तरीके से हमारा Constitution है, इसको एग्जाम देने के लिए मत पढ़िए, कम से कम इसके बारे में जानना चाहिए आप लोगों को। ये हमारी कंट्री का Constitution है, ये हमारा Constitution है, हमारे जो पूर्वज हैं उनके द्वारा बनाया गया है हमको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो हमको अपने राइट्स पता होने चाहिए, क्या क्या हमारे राइट्स हैं, क्या क्या हमारी ड्यूटीज़ हैं। तो ये अगर हम लोगों को पता होगा तो हम एक अच्छे सिटीजन बन पाएंगे। तो उस बेस पर आप लोगों को Constitution पढ़ना है, ना कि एग्जाम क्लियर करने के लिए। एग्जाम तो क्लियर होते ही रहेंगे यार, एग्जाम क्लियर करना कौन सी बड़ी बात है। पहले आप लोग अपने आप को एक ऐसे लेवल में तो ला के देखिए कि हम एक अच्छे सिटीजन हैं, फिर एग्जाम देखिए कितने अच्छे से क्लियर होकर चलते हैं, ठीक है। तो उस तरीके से आप लोगों को अच्छे से फोकस करके चलना है। तो देखिए जो क्वेश्चन पूछे एक दो उनका आंसर देने की आप लोग कोशिश कीजिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज, ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज रहिए, जिससे कि मैं भी अच्छे से मोटिवेट रहूँ, आप लोगों के लिए लेक्चर कंटिन्यूसली अच्छे लेवल पर लेके आता रहूँ। तो आज के लिए इतना ही। Thanks a lot for listening. जय हिंद।